राधे राधे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, नए साल पर अपने घर यह एक चीज जरूर ले आना। इतना धन बरसेगा कि संभाल नहीं पाओगे। पूरे साल भर हर क्षेत्र में मिलेगी सफलता, गरीबी आपके द्वार पर नहीं आएगी। दोस्तों, जब नया साल शुरू होता है तो सभी के मन में यह कामना रहती है कि नया साल हमारे जीवन में खुशियां लेकर आए, पिछले साल से नया साल बेहतर हो, हमें हर क्षेत्र में सफलता मिले। अगर आप भी यही चाहते हैं और नए साल पर माँ लक्ष्मी को अपने घर आमंत्रित करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपको साल भर किसी भी चीज़ की कमी ना रहे, आपके घर धन बरसता रहे, तो नए साल में आप इन चीज़ों में से किसी एक चीज़ को ज़रूर अपने घर ले आना, जो हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। दोस्तों, शास्त्रों में कुछ ऐसी चीज़ें बताई गई हैं जो सौभाग्य में वृद्धि करने वाली होती हैं। कई बार हम कड़ी मेहनत करते हैं, लेकिन अगर किस्मत का साथ नहीं मिलता तो सफलता भी नहीं मिलती। और अगर इन चीज़ों को आप अपने घर ले आते हैं तो किस्मत साथ देने लग जाती है, दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाता है और फूटी से फूटी किस्मत भी चमक जाती है। जब आपकी किस्मत आपका साथ देगी तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको सफल होने से नहीं रोक पाएगी।
आपका नया साल शुभ और मंगलमय होगा। सबसे पहली चीज है धातु का कछुआ। हिंदू धर्म में घर में कछुआ रखने को बहुत शुभ माना जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार भगवान विष्णु का एक रूप कछुआ था। भगवान विष्णु ने कछुए का रूप धारण कर समुद्र मंथन के समय मंदराचल पर्वत को अपने कवच पर थामा था। कहा जाता है कि जहाँ कछुआ होता है वहाँ माँ लक्ष्मी का आगमन होता है। फेंग शुई में भी कछुआ रखना बेहद शुभ माना जाता है। इससे घर और ऑफिस में सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव बना रहता है। नए साल पर धातु का कछुआ लाएं और इस कछुए को आप अपने घर में उत्तर दिशा में रखें। इससे नया साल आपके लिए मंगलकारी होगा और घर में सुख समृद्धि बनी रहेगी। दूसरी चीज़ है पिरामिड। नए साल पर पिरामिड अपने घर लाएं। ये देखने में तो बहुत सिंपल सा लगता है, लेकिन इसका असर आपके भाग्य को बदलने की ताकत रखता है। कहते हैं कि पिरामिड को घर के अंदर रखने से पॉजिटिविटी आती है और अगर पिरामिड को घर के बीचों बीच रख दिया जाए तो इसका असर और भी बढ़ जाता है। vastu में पिरामिड को ऊर्जा संतुलित करने वाला माना गया है। यही कारण है नकारात्मक ऊर्जा प्रवाह को दूर करने से हर प्रकार के vastu दोषों को बिना तोड़फोड़ खत्म करने तक में पिरामिड का प्रयोग किया जाता है। पिरामिड घर को न केवल बुरी नज़र से बचाता है, बल्कि आपको बुरी आदतों से भी दूर करेगा। तीसरी चीज़ है तोते का चित्र या मूर्ति।
Vastu Shastra के अनुसार उत्तर दिशा में तोते की तस्वीर को लगाने से पढ़ाई में बच्चों की रुचि बढ़ती है, साथ ही स्मरण क्षमता में भी इजाफा होता है। माना जाता है कि तोता सौभाग्य का प्रतीक होता है। फेंग शुई के अनुसार तोता पांच तत्वों का संतुलन स्थापित करने में मददगार साबित होता है। तोते का चित्र बच्चों की पढ़ाई के कमरे में उत्तर दिशा में अवश्य लगाना चाहिए। चौथी चीज है मोरपंख। मोरपंख अत्यंत शुभ और चमत्कारी होता है। हिंदू धर्म में मोरपंख को विशेष महत्व दिया जाता है। मोरपंख भगवान श्री कृष्ण अपने मस्तक पर धारण करते हैं। मोर के पंख में सभी देवी देवताओं और सभी नवग्रहों का वास माना जाता है। यही कारण है कि इसे भाग्यवर्धक माना जाता है। कहा जाता है कि मोर पंख भाग्य के मार्ग की सारी रुकावटें भी दूर कर देता है। मोर पंख बुरी शक्तियों और प्रतिकूल चीज़ों के प्रभाव से बचाकर रखता है। ध्यान रखें कि घर में एक से तीन ही मोर पंख रखें, मोर पंख का गुच्छा ना रखें। नंबर पाँच है गोमती चक्र। गोमती चक्र बहुत ही चमत्कारी पत्थर होता है। गोमती नदी में मिलने के कारण इसे गोमती चक्र कहते हैं। गोमती चक्र को भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी का रूप माना जाता है। माना जाता है कि घर में गोमती चक्र रखने से किसी भी प्रकार की शत्रु बाधा नहीं रहती। कहा जाता है कि ग्यारह गोमती चक्र पीले वस्त्र में लपेटकर तिजोरी में रखने से बरकत बनी रहती है। पांचवी चीज है एकाक्षी नारियल। एकाक्षी नारियल को श्रीफल भी कहा जाता है। श्री अर्थात लक्ष्मी। एकाक्षी नारियल को साक्षात लक्ष्मी का रूप माना जाता है। सामान्य नारियल की आकृति में तीन छिद्र दिखाई देते हैं, जिन्हें प्रचलित भाषा में दो आंख और एक मुख कहा जाता है, जबकि श्रीफल में केवल दो छिद्र होते हैं, जिन्हें एक मुख और एक आंख कहा जाता है। कहा जाता है कि इसे घर में रखने से धन का लाभ होता है, साथ ही कई प्रकार की समस्याएं खुद ही घर से दूर हो जाती हैं। एकाक्षी नारियल को लाल रंग के कपड़े में लपेटकर धन रखने के स्थान पर रखा जाता है। इसके अलावा लाल कपड़े में कुछ लघु नारियलों को लपेटकर तिजोरी में रखने से धन तथा समृद्धि बरकरार रहती है। छठे नंबर पे है चांदी का हाथी। हिंदू धर्म में हाथी को एक पवित्र जानवर माना जाता है, क्योंकि हाथी को भगवान श्री गणेश का प्रतीक माना जाता है। चांदी से बना हाथी vastu shastra के मुताबिक बहुत ही शुभ माना जाता है। vastu के अनुसार चांदी और हाथी दोनों ही नकारात्मक भाव को खत्म करके सकारात्मकता में बदल देते हैं।
चांदी के धातु से निर्मित हाथी यदि घर या ऑफिस में रखा जाए तो सभी दोष नष्ट होते हैं, जिससे घर में सकारात्मकता बढ़ती है और घर परिवार पर देवी लक्ष्मी की कृपा हमेशा बनी रहती है। चांदी के हाथी को अगर घर ऑफिस की टेबल पर रखा जाए तो इससे काम में तरक्की मिलती है और धन लाभ के योग बनते हैं। चांदी के हाथी को उत्तर दिशा में रखना चाहिए। घर में ठोस चांदी का हाथी रखने से राहु तथा केतु का बुरा प्रभाव नहीं रहता। इसके अलावा व्यापार और नौकरी में भी उन्नति होती है। सातवीं चीज है मोती शंख। मोती शंख एक विशेष प्रकार का शंख होता है। ये आम शंख से थोड़ा अलग दिखाई देता है और थोड़ा चमकीला भी होता है। इस शंख की विधि विधान से पूजा करके तिजोरी में रखा जाए तो घर, कार्य स्थल, व्यापार स्थल और भंडार में पैसा टिकने लगता है और आमदनी बढ़ने लगती है। वैसे तो दक्षिणावर्ती शंख साधना के लिए उत्तम माना जाता है, परंतु मोती शंख और भी महत्वपूर्ण माना जाता है, लेकिन यह बहुत दुर्लभ होता है और इस शंख में माँ लक्ष्मी का वास होता है, जो धन और संपत्ति की देवी मानी जाती हैं। इसलिए इस शंख को अपने घर में रखना बहुत ही उत्तम होता है। आठवीं चीज है कमल गट्टे की माला। कमल गट्टे की माला घर में अवश्य रखनी चाहिए। कमल के पांचों अंगों में देवी कमला का वास होता है। देवी कमला को कमल का हर एक अंग प्रिय होता है, लेकिन इन्हें सर्वाधिक प्रिय है कमल का बीज अर्थात कमल गट्टा। कमल गट्टा माँ लक्ष्मी को सबसे ज़्यादा प्रिय होता है। माना जाता है कि कमल गट्टे की माला से धन प्राप्ति के मार्ग खुल जाते हैं। माता लक्ष्मी की उपासना के लिए कमल गट्टे की माला शुभ मानी गई है। इसको धारण करने से लक्ष्मी जी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। इस माला को गले में धारण करने वाला शत्रुओं पर विजय पाता है। इस माला को फेरते हुए अपने इष्ट देव का 108 बार नाम जपा जाए तो घर और मन में सकारात्मक वातावरण का संचार होता है। नवी चीज है स्वास्तिक। पुराणों में स्वास्तिक को देवी लक्ष्मी और भगवान श्री गणेश का प्रतीक माना गया है। स्वास्तिक संस्कृत के सु और अस्थि शब्द से मिलकर बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है शुभ होना। स्वास्तिक में सभी विघ्नों और अमंगलों का नाश करने का गुण होता है। स्वास्तिक का चिन्ह बनाने से घर में धन और सकारात्मक ऊर्जा का आगमन होता है। घर में भिन्न प्रकार से स्वास्तिक बनाने से सुख शांति, व्यापार में उन्नति और सौभाग्य में वृद्धि होती है।
घर के बाहर रंगोली या कुमकुम से स्वास्तिक का चिन्ह बनाना मंगलकारी होता है। इससे देवी देवताओं का घर में आगमन होता है। घर में शुभता, शांति, सुख समृद्धि और पितरों की कृपा के लिए गोबर से स्वास्तिक बनाएं। नए साल पर अपने घर के मुख्य द्वार पर कुमकुम से स्वास्तिक बनाएं। इससे घर में सुख समृद्धि बनी रहेगी। जिस घर के द्वार पर स्वास्तिक का चिन्ह बना होता है वहां मां लक्ष्मी का भी आगमन होता है। आप बाजार से भी धातु का स्वास्तिक ला सकते हैं और इस स्वास्तिक को भी अपने घर के मुख्य द्वार पर लगा सकते हैं या अपने घर के मंदिर में भी रख सकते हैं। स्वास्तिक को उत्तर दिशा में लगाना भी बहुत शुभ माना जाता है। माना जाता है कि घर में स्वास्तिक रखने से घर परिवार, धन, स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं दूर होती हैं। नए साल पर आप भी अपने घर में इनमें से कोई भी एक वस्तु अवश्य लाएं। हर नव वर्ष पर मैं भी ये वस्तु अपने घर में ज़रूर लाती हूँ। इससे हमारा पूरा साल शुभ और मंगलमय व्यतीत होता है। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.